कि अधिकतर माएँ इससे परेशान रहती कि उन्हें दूध नहीं आ रहा है तो वो क्या अपने बच्चे को गाय का दूध दे सकती है? मुझे दूध नहीं आ रहा तो मैं क्या अपने बच्चे को गाय का दूध दे सकती हूँ? इस, ये प्रश्न अधिकतर महिलाओं के मन में होता है और इस समस्या से अधिकतर महिलाएँ जूझती हैं। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्या ऐसे में क्या करें? क्या हम अपने बच्चे को गाय का दूध देना सही समझें? सही होता है। सबसे पहले दूध आए या ना आए, कम आए, आपको हर हाल में स्तनपान कराना ही कराना है। और गाय का दूध उसके बच्चे के लिए होता है, आपके बच्चे के लिए तब तक नहीं है जब तक वह एक साल का ना हो जाए। गाय के दूध से आपका शिशु कई समस्याओं से गुजर सकता है, जैसे ज़्यादा मात्रा में गैस बनना, पेट में सूजन या उल्टी दस्त भी हो सकते हैं। गाय के दूध में मौजूद विशेष प्रकार का प्रोटीन जो शिशु का इम्यून सिस्टम स्वीकार नहीं करता है, क्योंकि यह पचने में थोड़ा मुश्किल होता है। गाय के दूध में मौजूद लैक्टोज से भी शिशु को एलर्जी हो सकती है और यह आपके नन्हे शिशु की किडनी पर भी विपरीत प्रभाव डाल सकता है। इसलिए जब तक आपका शिशु एक साल का नहीं हो जाए, उसे उसे गाय का दूध नहीं देना चाहिए। इसकी जगह आप फार्मूला मिल्क का इस्तेमाल कर सकती हैं और हो सके तो स्तनपान ही कराएँ। तो हमारी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।